नमस्कार दोस्तों, यूनिक ऑनलाइन क्लासेस Lucknow में आपका स्वागत है। हम लोग समुद्रगुप्त पढ़ चुके हैं, आप चाहे तो पिछला लेक्चर देख लीजिएगा। आज हम लोग चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में पढ़ते हैं, जो एक बहुत पराक्रमी गुप्त वंश का शासक है। ठीक है, इससे रिलेटेड एक एक क्वेश्चन मैंने डिटेल से ढूंढ ढूंढ करके लिखा है आपके लिए। ठीक है, आप बहुत ही अच्छे से इसे वेल अरेंज्ड है, आपको कई किताबों को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है और किसी भी तरीके का पेपर टैकल करते वक्त आप इसे आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, आप मेरे साथ एक एक देखिए कैसे मैं बहुत क्लियरली इसको लिखा है। ठीक है, आप उसे समझते जाएंगे। ठीक है, तो गुप्त वंश में हम लोगों ने देखा समुद्रगुप्त के बारे में, और समुद्रगुप्त की जो शादी है, ठीक है, आप देख रहे हैं दत्त देवी से है, और यहीं दत्त देवी और समुद्रगुप्त से जो उत्पन्न पुत्र है वही है चंद्रगुप्त द्वितीय। अर्थात इसके अब यहाँ से चंद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे तो चंद्रगुप्त द्वितीय जो समुद्रगुप्त के बाद शासक बनता है, आप देखेंगे तो 275 ईस्वी से लेकर के 415 ईस्वी तक ये शासन करेगा। ठीक है, आप जानते हैं इतना पराक्रमी शासक है किसी विक्रमादित्य की उपाधि धारण करेगा। आप एक एक करके क्रम देखेंगे। ठीक है, चलिए आप ये वाला सेगमेंट पहले देख लीजिए। ठीक है, एकदम आपका नॉलेज क्लियर हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए मैं आपको यहाँ समझाता हूँ। चंद्रगुप्त इसके पिता की शादी, ठीक है, चंद्रगुप्त की माँ है ये दत्त देवी, इनसे ही उत्पन्न है ये चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, और इसका जो विवाह है, चंद्रगुप्त द्वितीय का जो विवाह है वो दो राजकुमारियों से हो रहा है। देखिए, एक कौन है, कुबेर नागा है, एक कौन है, कुबेर नामा नागा, नाम एकदम रटा होना चाहिए, कुबेर नागा, और दूसरी है ध्रुव देवी। दूसरी कौन है, ध्रुव देवी। और कुबेर नागा की जो पुत्री है, इनसे जो इसे पुत्री प्राप्त हुई है, ठीक है, वो उनका नाम क्या है, प्रभावती है। प्रभावती बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये शासक शासिका भी बनेंगी, इसलिए ये क्वेश्चन अभी UPSSSC में भी पूछा है। ठीक है, प्रभावती का नाम कौन शासिका थी, तो ये प्रभावती जो शासिका है कुबेर नागा की बेटी, इनकी जो शादी है वो किससे हो रही, वाकाटक नरेश रुद्रदेव द्वितीय से। आप सोच रहे होंगे कि इनकी शादी इनकी शादी ये क्यों पढ़ा रहे हैं, इसका मतलब है क्यों, क्योंकि ये जो वाकाटक नरेश है रुद्रदेव सेकेंड, इन्हीं की मदद से देखेंगे कैसे वो साम्राज्य को जीतेगा। ठीक है, तो आप इन्हें ध्यान रखेंगे, इनका नाम। अब देखिए, ध्रुव देवी से जो पुत्र, अ, उत्पन्न हुए हैं वो दो हैं, एक गुप्त राम है और एक कुमार गुप्त। तो आपको गुप्त राम के बारे में नहीं पढ़ना है, कुमार गुप्त आगे चल करके क्या बनेगा, शासक बनेगा। आप देखेंगे गुप्त वंश में सबसे अधिक अभिलेखों को लिखवाने वाला कौन होगा? कुमार गुप्त के ही समय में आएंगे, वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। वैसे तो आप देखेंगे अशोक सबसे अधिक शिलालेख, लेकिन गुप्त वंश में आप देखेंगे कुमार गुप्त सबसे ज़्यादा अभिलेख लिखवाएगा, ठीक। तो एक यहाँ से क्लियर हो गया फैक्ट। अब हम लोग देखें कि चंद्रगुप्त द्वितीय से रिलेटेड कुछ अभिलेख का जिक्र किया गया है, तो वो अभिलेख कौन-कौन से हैं? तो अभिलेख है वो सांची का, सांची में है अभिलेख, सांची का अभिलेख, मथुरा अभिलेख और उदयगिरी अभिलेख और मेहरौली अभिलेख, एक है गढ़वाल अभिलेख भी है, ठीक है। तो अब इन सब में सबसे जो महत्वपूर्ण है वो कौन सा है? मेहरौली का लौह स्तंभ, ठीक है, मेहरौली का लौह स्तंभ, ठीक है। अभी हम लोग मेहरौली के लौह स्तंभ के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अब हम लोग किसकी बात कर लें? उपाधियाँ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप जानते हैं कि इन सब के बारे में उपाधियों से रिलेटेड पेपर में आता ही आता है। देखिए कौन-कौन सी उपाधियां हैं, ठीक है। ये पहली मोस्ट इंपॉर्टेंट उपाधि है इसकी शकारी। शक और कुषाण पहलव, ये आप जानते हैं ना, विदेशियों की बात जानते हैं, विदेशी, ठीक है, आक्रमणकारी हैं और यहीं पर आप देखेंगे उनका शासन भी रहता है। तो उसी शक जो शासक हैं, कौन शासक? जो शक शासक हैं, इन्हीं शक शासकों को हराता है कौन? चंद्रगुप्त द्वितीय। और इसमें कौन मदद करते हैं? तो अब आप देखेंगे तो ये वाकाटक नरेश रुद्रदेव द्वितीय की मदद से शकों को पराजित करता है चंद्रगुप्त द्वितीय, और जो उपाधि धारण करता है वो है शकारी, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसी के बाद उसने चंद्रगुप्त द्वितीय ने एक चांदी के सिक्के चलाया था जिसे रुपया कहा जाता है, ठीक है। क्या रुपया कहा जाता है, यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहीं के बाद वो चांदी के सिक्के चलाता है रुपया, ओके। तो आप देखेंगे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चांदी के सिक्के भी। उसके बाद इसकी दूसरी उपाधि देखिए तो विक्रमादित्य की उपाधि है। किसकी है? विक्रमादित्य है, अर्थात बहुत पराक्रमी शासक है, विक्रमादित्य की उपाधि धारण करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट अगली है इसकी उपाधि परम भागवत। परम भागवत, परम भागवत की उपाधि आप देखेंगे तो ये इस बात की जानकारी देते थे, जा, जानकारी देते हैं कि ये किसको मानने वाले थे? ते थे वैष्णव को मानने वाले। कौन थे? ये वैष्णव संप्रदाय को मानने वाले शासक थे, ठीक है, ये आप देखेंगे। और इनकी उपाधि क्या है? शशांक है, लेकिन ऊपर की ये तीन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, शशांक भी है और तत्परिग्रहीन भी है और राजा धीराजार्षि है। आपने देखा अभी इसके पहले कि गुप्त वंश का श्रीगुप्त संस्थापक महाराज की उपाधि धारण करते हैं और चंद्रगुप्त जो प्रथम है वो किसकी उपाधि धारण करता है? महाराजा धीराज की, ठीक है। तो और ये क्या है? राजा धीराजार्ष की उपाधि धारण करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय। देवगुप्त, इसकी अन्य उपाधियां ये हैं, ठीक है, देवगुप्त, देवश्री और देवराज। इसमें आप देखेंगे सबसे लोकप्रिय इसकी उपाधि कौन सी है? तो देवराज है। सबसे लोकप्रिय जो है वो कौन सी है? देवराज है। ओके, तो इन उपाधियों में आप ये तीन अगर इधर ऊपर की याद रख लें और ये याद रख लें, ठीक है, तो आपके 99% आप क्वेश्चन देखेंगे अक्सर इसी में से आ जाते हैं, बाकी एक नज़र तो इनको आपको देखना ही चाहिए। चलिए अब हम बात करते हैं मेहरौली स्तंभ लेख की। मेहरौली स्तंभ लेख की आप बात सुने होंगे कि ये ऐसा स्तंभ लेख है, ठीक है, कि आज भी क्या है, आज भी ऐसे ही यथावत बना है, ठीक है, बिल्कुल आज भी उसकी चमक किस मेटल की बना है, किस प्रकार की पालिश, कौन से मेटल की पालिश लगी है कि खुले आसमान में रहने के बाद, एसिड रेन या तमाम समस्याओं झेलने के बाद कोई भी क्लाइमेट का परिवर्तन इस पे देखने को नहीं मिलता, आज भी उसकी चमक वैसे ही बेमिसाल है, ठीक है। तो ये लौह स्तंभ तब की उत्कृष्ट मेटलर्जी को बताता है, ठीक है, धातु विज्ञान को बताता है। ये मेहरौली लौह स्तंभ, पहली बात आप देखिए मूल स्थान इसका था कहाँ, तो इसका मूल स्थान है रावी नदी के किनारे हिमाचल प्रदेश में था, ठीक है। लेकिन आज वर्तमान में आप देखेंगे तो ये कुतुब मीनार के प्रांगण में, कुतुब मीनार के सामने खड़ा है, ठीक है, और कुतुब मीनार के सामने ये लगाया गया है। और इसमें उल्लेख, इसमें उल्लेख किसका है, तो इसमें उल्लेख चंद्र नामक राजा का है और इसी से उम्मीद की जा रही है कि ये चंद्रगुप्त द्वितीय का है, ठीक है। और इसे लाया कौन था, यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आप देखेंगे, ठीक है, दिल्ली को बनाने वाले तोमर डायनेस्टी, तोमर वंश के शासक है अनंगपाल तोमर, उसी ने जो है हिमाचल प्रदेश से कहाँ ले आए, तो कहाँ ले आए, दिल्ली ले आए। कहाँ ले आए, दिल्ली। और आज कहाँ है, कुतुब मीनार के सामने। क्लियर। तो ये यहाँ से क्वेश्चन कौन लाया वो पूछा जाता है, किस राजा का जिक्र है, कहाँ है, पहले कहाँ था, किससे संबंधित है मेहरौली लौह स्तंभ, ये रटा होना चाहिए, ठीक। अब हम लोग देख लें कि इसकी जो राजधानी, सांस्कृतिक राजधानी है वो देख लीजिए। सांस्कृतिक राजधानी इसने किसको बनाया था, उज्जैन को बनाया था। किसको, उज्जैन को बनाया था और उज्जैन में जो इसकी सांस्कृतिक राजधानी है उसमें इसके दरबार में नौ रत्न रहा करते थे। ठीक है, आप जानते हैं ना, ये नवरत्न है जो अकबर के दरबार में भी देखने को मिलेंगे। तो ये नवरत्न हैं, उन नवरत्न से रिलेटेड एक एक क्वेश्चन आपको रटा होना चाहिए। पहली बात तो कितने थे, नौ, कौन कौन थे, एकदम जुबान पे होना चाहिए, और किससे संबंधित थे वो आपको पता होना चाहिए। तो आप सबसे महाकवि नहीं महाकवि की उपाधि धारण करने वाले कौन? कालिदास, इन्हीं के दरबार में रहते थे। ठीक है, आप जानते हैं इनकी किताबें, ठीक है, कुमार संभवम, मालविकाग्निमित्रम, ऋतु संहार, ठीक है, ये सब किताबें इन्हीं की हैं। ठीक है, उसके अलावा अमर सिंह ये शब्दकोश की जानकारी रखने वाले थे। ठीक है, तो अमर सिंह भी हैं जो शब्दकोश से संबंधित। धन्वंतरी का नाम भला कौन नहीं जानता, इन्हीं के राज दरबार में रहते थे। ये क्या है, एक प्रख्यात चिकित्सक थे। ठीक है, और बरूची, बरूची व्याकरण विधिवित, मतलब विधिवेत्ता नहीं व्याकरणवेत्ता थे, मतलब व्याकरण के प्रकांड विद्वान थे। ठीक है, व्याकरण को बहुत अच्छे से लिखा था इन्होंने। उसके बाद छपड़क, छपड़क रत्न, रत्न आभूषण अर्थात रत्न से संबंधित ये विद्वान थे, तो इन्हें रत्न फलिक कहा जाता है। देखिए ऊपर के कुछ क्वेश्चंस हैं, ये सब सामान्य हो गए हैं, ये सब कालिदास ये सब नहीं पूछे जाते अब। अब नंबर इन इसमें इन सब लोगों का है, बरूची का है, छपड़क का है, ये सब क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं। शंकु की बात करें तो शंकु नाम से ही लगता है कि कुछ इसमें मैथमेटिकल है, तो आप याद कर सकते हैं ये वास्तुकार हैं। ये कौन है? वास्तुकार हैं, अर्थात इंजीनियरिंग का काम करते थे, किसी बिल्डिंग को बनाए, किसी को बनाना है तो उसका स्ट्रक्चर डेवलप करते थे। जैसे आप जानते हैं ना, राम सुतार किसके वास्तुकार हैं बताइए? सरदार वल्लभ भाई पटेल के मूर्तिकार हैं। ठीक है, इसी प्रकार ये वास्तुकार थे। घटकर्पर की बात करें तो ये, ये प्रकांड कूटनीतिज्ञ थे, बहुत मदद करते थे उनको कूटनीति चलने में। बेताल भट्ट का नाम तो जानते हैं आप, बच्चा बच्चा जानता है किसे, पूरा जादू की कहानी बेताल भट्ट से ही आती है, मैगजीन आती थी, जानते हैं आप। बेताल भट्ट इन्हीं के दरबार में रहते थे जो जादूगर हैं। बराहमिहिर मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनसे रिलेटेड आप एकदम रटा होना चाहिए। ये एक क्या थे, खगोल शास्त्री थे, खगोलविद थे। ठीक है, ये नौ के नौ आपकी जुबान पे होने चाहिए। और इससे रिलेटेड ये क्या थे आपको मैं जानता हूँ, आपको ये, ये सब याद हैं, लेकिन आपको याद कौन सा रखना है, छपड़क का नाम याद रख लेना है, घटपरक करपर का नाम याद रखना है, बाकी तो सामान्यतः आप जानते हैं। तो जहाँ काम करना है वहाँ स्टार लगाइए और उस पर काम करिए। ओके, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब इसके दरबार में अर्थात चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में एक यात्री आता है। ठीक है, एक चीनी यात्री आता है जिसका नाम क्या है, फाह्यान है और उसका बचपन का नाम क्या है, इसे कुड़ भी कहा जाता है, ठीक है। एक दो पेपरों में इसका नाम भी पूछा है, ठीक है। तो कुड़ नाम है और ये 399 से 415 में आता है और यहाँ पर बौद्ध का काफ़ी बौद्ध स्थलों का भ्रमण करता है, ठीक है, बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करता है और इसकी किताब का नाम है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आप देखेंगे इनकी किताब का नाम है फो क्यू की, जुबान पे होनी चाहिए फो क्यू की। और अब देखते हैं कि इसमें इन्होंने अपनी किताब में किसका उल्लेख किया है, तो आप देखेंगे मध्य देश का उल्लेख किया है। किसका? भारत के दक्षिण, उत्तर, पूर्वोत्तर, इनके बीच में, अर्थात आप देख रहे हैं ना गुप्त वंश के राज दरबार की ही जिक्र की है उस पूरे क्षेत्र का, तो मध्य देश का उल्लेख किया है। ओके, किसका? मध्य देश का उल्लेख किया है। अब इसमें देखिए कि उल्लेख में महत्वपूर्ण कौन-कौन से उल्लेख हैं, कई हैं लेकिन कुछ बातें आप देख लेंगे, ठीक है, जो पूछे जाते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पूछा जाने वाला है ये है, इसमें चांडालों का बहुत विस्तृत वर्णन मिलता है। क्या मिलता है इसमें? इसमें चांडालों का विस्तृत वर्णन मिलता है। चांडाल मतलब कोई चांडाल ऐसा भूत पिशाच वाली बात नहीं है, यहाँ पर चांडाल का तात्पर्य है अछूतों से। किससे है? अछूतों से। और इसमें लिखा है उसने कि जब इन्हें रास्ते पर निकलना होता था, ठीक है, तो ढोल, ठीक है, इस प्रकार के कुछ साउंड क्रिएट किए जाते थे, ढोल मजीरा इस प्रकार के, कि ताकि ब्राह्मण या जो उच्च वर्ग के लोग हैं वो रास्ते पर क्या है, रास्ता छोड़ दें, या ये जहाँ रहे हैं तो वो अपना ध्यान रख ले। इससे ये पता चलता है कि कितना ज़्यादा हमारे तब के समाज में छुआछूत कितना ज़्यादा प्रबल था, ठीक है। तो चांडालों का अर्थात छुआछूत का विधिवत वर्णन देखने को मिलता है, ठीक है। हम इतना प्रयास कर रहे हैं फिर भी आज भी हमारे समाज में बहुत ज़्यादा अनइक्वलिटी देखने को अभी भी मिलती है। ब्राह्मणों का जिक्र किया गया है इसमें कि ब्राह्मण ऐसे हैं, बैठा यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा ये, लेकिन ये रटा होना चाहिए। इसमें ये है कि ब्राह्मण यहाँ के जो हैं वो मांसाहारी नहीं है, साथ ही साथ उसने कहा है कि यहाँ पर इतने ब्राह्मण ऐसे हैं कि लहसुन प्याज तक खाने में नहीं कहते। ये देखो, ये लिखी हुई बात इसमें है, वो कभी पूछ सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब देखिए इसने ये भी कहा कि यहाँ का जो दंड विधान है उतना कठोर नहीं है, ठीक है। इसमें लिखा है कि अगर कोई राजद्रोह करता है, ठीक है, वो भी जब दो बार राजद्रोह करता है तब उसका केवल दाहिना हाथ काट लेते हैं, ठीक है। जबकि चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश में राजद्रोह करने पर क्या है, सीधे मृत्यु दंड की सजा है, ठीक है, ऐसा है उल्लेख। तो यहाँ पर देखिए तो दंड विधान के उदार होने की बात कहता है। अगला मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है वी वस्तु विनिमय।
अर्थात लेन देन जो होता था, ठीक है, वस्तु का लेन देन किससे होता था? तो कौड़ी से होता था। जैसे आज मुद्रा है तब कौड़ी चलती थी। कौड़ी का जिक्र है, यह बहुत पेपर में आया है, कौड़ी का जिक्र होता है। अगला देखिए, पाटलिपुत्र महल को देखता है तो उसकी आंखें चार हो जाती हैं और देखता ही रह जाता है, बोलता है इतना भव्य, ये तो वो कहता ही नहीं कि मनुष्यों ने बनाया है, वो देख करके कहता है कि ये दैवी शक्तियों ने बनाया है, देवताओं ने बनाया है, ठीक है, वो दैत्य बनाए हैं, ठीक है, दैत्यों द्वारा, देवताओं द्वारा बनाया गया है, ठीक है, ये महल, ये इतना ज़्यादा उससे प्रभावित होता है, ठीक है। तो पाटलिपुत्र का बहुत भव्य वर्णन किया है। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इससे रिलेटेड, वो मैंने आपको इसकी किताब फो क्यू की से रिलेटेड ये यहाँ पर लिख दिया हूँ। एक बात और आप ध्यान रखेंगे तो पूछा जाता है, कभी-कभी पूछ सकता है कि एक बार पूछा भी है कि वो कौन सा विदेशी यात्री है जो आता स्थल मार्ग से और जाता समुद्री मार्ग से, तो ये फाह्यान है, ठीक है। आता किससे है? स्थल मार्ग से आता है और जाता किससे है? जल मार्ग से जाता है, ठीक है। यहाँ अध्ययन करता है उसके बाद जाता है। इस प्रकार आप देखेंगे तो सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस मैंने टू द पॉइंट अरेंज करने का प्रयास किया है और उम्मीद करता हूँ आपको टू द पॉइंट history आपको समझ में आई होगी, ठीक है। आपको जो भी टॉपिक लगेगा आप बताइएगा, मैं उसे वेल क्लियर्ड आपके लिए, ठीक है, उस टॉपिक को बनाता रहूँगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा। आप ज़रूर थोड़ा कमेंट ज़रूर किया करिए कि हाँ उसमें क्या इम्प्रूवमेंट करना है या क्या नहीं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए यहाँ पर रुकते हैं। Thank you, thank you class.